दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से जो अपडेट हम आपके सामने लेकर के आए हैं वो 20 नवंबर को लॉन्च होने जा रहे एक चैनल धमाका मूवी से संबंधित है। और धमाका मूवी से संबंधित इसलिए है दोस्तों क्योंकि एक चैनल और मूवी कैटेगरी का चल रहा है B4U network का, और वो चैनल है B4U plus. तो क्या B4U plus की जगह ही धमाका मूवीज़ को लॉन्च किया जाएगा, यानी कि B4U plus बंद हो जाएगा, या फिर B4U plus का नाम बदल के धमाका मूवीज़ रखा जाएगा और कंटेंट वही B4U plus वाले ही रहेंगे, केवल नाम ही चेंज होगा। तो कह सकते हैं दोस्तों, क्या B4U plus rebrand किया जाएगा नए लोगो और ग्राफिक्स के साथ, या फिर B4U plus को एज it is रख के धमाका मूवीज़ बस नाम दे दिया जाएगा। तो डिटेल में दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से जो खबरें अभी बनी हुई हैं धमाका मूवीज़ को लेकर के और B4U plus को लेकर के, इसी का अपडेट इस वीडियो में देने वाले हैं। तो वीडियो बिल्कुल स्किप मत करिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त और चैनल होस्ट, आप देख रहे हैं techdigitalds। सबसे पहले आपको बता दें दोस्तों कि एक नया हिंदी फिल्मों का चैनल 20 नवंबर 2022 को B4U network का धमाका मूवीज़ B4U के नाम से लॉन्च होने जा रहा है। ये पहली न्यूज़ है। दूसरी न्यूज़ ये है दोस्तों कि स्लॉट्स जो हैं वो लिमिटेड होते हैं DD free dish के पास, तो क्या किस स्लॉट पे अब धमाका मूवीज़ लॉन्च होगा, ये एक संशय बना हुआ है। दूसरा ये दोस्तों कि काफ़ी सारे चैनल्स B4U network के जो कि मूवी चैनल्स हैं, म्यूज़िक चैनल्स हैं, पहले से ही DD free dish पर आ रहे हैं। तो क्या as a new channel Dhamaka movies उसी लिस्ट में शामिल हो जाएगा, ये अभी क्लियर नहीं है दोस्तों। क्लियर वही स्लॉट्स को लेकर के, क्योंकि स्लॉट्स की अवेलेबिलिटी नहीं है, या फिर किसी एक चैनल का नाम चेंज करके धमाका मूवीज़ कर दिया जाएगा। तो जो संभावनाएं निकल के आ रही हैं दोस्तों और जो मीडिया में खबरें आ रही हैं, जो मीडिया सोर्सेज कंफर्म कर रहे हैं, उसमें यही है कि B4U plus को ही रीब्रांड किया जाएगा और वो रीब्रांड करके नाम उसका चेंज करके धमाका मूवीज़ रख दिया जाएगा। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे दोस्तों B4U plus अभी कुछ दिनों पहले ही लॉन्च हुआ था और लॉन्च होने के बाद इस पर अच्छी फिल्में आ रही हैं दोस्तों, क्लासिक फिल्में दिखाई जा रही हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, चैनल भी ठीक ही ठाक काम कर रहा है। लेकिन अब ये पूरी तरीके से कंपनी के ऊपर होता है दोस्तों कि वो किस तरीके से अपने चैनल को प्रमोट करते हैं और वो क्या कारण है कि अब B4U plus को B4U धमाका से Replace करने की सोच रहे हैं। ये तो आने वाले 20 नवंबर को कंफर्म हो ही जाएगा। तो जो अपडेट में है दोस्तों, जो चर्चाएं चल रही हैं वो यही है कि B4U network B4U plus को ही धमाका मूवी से Replace करेगा, यानी कि B4U plus हो जाएगा बंद, और बंद की जगह कह लें कि ये बंद होगा तो फिर धमाका मूवीज़ के नाम से या धमाका मूवीज़ B4U के नाम से रीब्रांड हो सकता है। तो जो भी अपडेट होंगी दोस्तों, जो क्लियर होने जा रही हैं वो 20 नवंबर को तो हो ही जाएंगी, लेकिन जो चर्चाएं चल रही हैं वो B4U plus और धमाका मूवीज़ B4U को लेकर के ही हो रही हैं। अब बात करें दोस्तों स्लॉट्स की, तो स्लॉट्स की अवेलेबिलिटी भी दोस्तों DD free dish पे लिमिटेड होती है। इसी कारण से जो B4U network है वो अपने एक चैनल को रीब्रांड करने का सोच रहा है।
तो हम तो यही उम्मीद करते हैं दोस्तों कि रीब्रांड से अच्छा होता कि अगर एक नया चैनल ही लॉन्च कर देते ई ऑक्शन में आकर के, जो proper e auction DD free dish समय समय पर कराता रहता है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करना मत भूलिएगा।